Hello everyone, welcome to the free booster batch from Studybuzz. और आज की वीडियो के अंदर हम करने वाले हैं reading comprehensions part two. Already reading comprehensions part one की वीडियो काफ़ी टाइम पहले ही चैनल पे अपलोड हो चुकी है, आप चाहो तो उसको फॉलो कर सकते हो and I would recommend definitely उसको आपको पहले देखना चाहिए और उसके बाद इस वीडियो के ऊपर आना चाहिए। सो, आज के वीडियो के अंदर हम थोड़ा और आगे चल रहे हैं आरसीज के अंदर। लास्ट टाइम हमने एक बेसिक इंट्रोडक्शन करा था आरसीज को लेके, इस बार हमें थोड़ा सा और आगे चलने की ज़रूरत है। तो आज की वीडियो के अंदर हम ये देखते हैं कि यार हम और थोड़ी प्रैक्टिस करेंगे और आरसीज को थोड़ा सा और डिटेल में जानने की कोशिश करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर हम आरसी के बारे में एक कॉमन पेन पॉइंट जो ऑलमोस्ट हर एक बच्चे को रहता है एटलीस्ट वर्बल सेक्शन के अंदर, इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि वो आप कोई भी स्ट्रीम से आ रहे हो, वो है आरसी। चाहे इंजीनियर हो, चाहे वो कॉमर्स से हो, चाहे वो ह्यूमैनिटीज से हो, हर एक के लिए आरसी मुश्किल होता है। क्यों? बिकॉज आपको बहुत सारा रीड करना होता है, अनफेमिलियर टेक्स्ट रीड करके उसको रिटेन करना होता है और उसके बेसिस पे आपको ऐसे क्वेश्चन आंसर करने होते हैं जो आपने पहले कभी नहीं पढ़े होते हैं। ठीक है, तो ये इन चीजों की वजह से और टाइम कंस्ट्रेंट तो डेफिनेटली रहता है, क्योंकि अगर मैं कैट एग्जाम के बारे में बात करूं तो कैट एग्जाम में अगर आपके पास चार आरसीज आ रहे हैं, ठीक है, और आपके पास टोटल जो एग्जाम में टाइम है वो तो वैसे सेक्शनल फोर्टी मिनट्स है, बट वी कैन एज्यूम कि आप चार आरसीज में you can take at max twenty six minutes, क्योंकि जो बाकी के हमारे पास क्वेश्चंस हैं वो वर्बल एबिलिटी के हैं और उसके लिए भी हम एटलीस्ट फोर्टीन मिनट्स तो अपने पास रखेंगे ही। तो यानी कि अगर चार आरसीज के लिए हमारे पास 26 मिनट्स है तो यानी कि हमारे पास सिर्फ 6.5 मिनट्स अप्रॉक्सीमेटली, यानी कि मैं कह सकता हूँ कि सिक्स टू सेवन मिनट्स है हमारे पास अप्रॉक्सीमेटली आरसी के। तो इसी वजह से ये चैलेंजिंग हो जाता है। तो अगर हम बात करें कि भाई कैट के अंदर या जैट के अंदर डिफिकल्टी लेवल भी क्या है, तो डिफिकल्टी लेवल भी आपको पता है कि भाई मॉडरेट से लेकर हार्ड लेवल तक की आपको डिफिकल्टी देखने के लिए मिलती है। तो अब इनको हमें कैसे हैंडल करना है, इनको हम समझते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे कॉमन एक अप्रोच जो बच्चों की देखने के लिए मिलती है कि किस तरीके से सर आरसी को सॉल्व करना चाहिए, क्या हम पैसेज पहले पढ़ें, ठीक है, या हम क्वेश्चन पहले पढ़ें, हम क्या करें, या हम ऑप्शंस पहले पढ़ें, हमें क्या करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, अगर कोई बच्चा पैसेज पहले पढ़ रहा है तो उस अप्रोच को कहते हैं स्कॉलर अप्रोच।
वेयर एज अगर कोई बच्चा पहले सारे क्वेश्चंस विद ऑप्शंस पढ़ रहा है, उसके बाद पैसेज पढ़ रहा है, तो उसको कहते हैं हंटर अप्रोच। लेकिन एक थोड़ी सी सेफ अप्रोच बेसिकली कौन सी होती है कि आप पहले सिर्फ क्वेश्चंस रीड कीजिए without options, because options read करने से काफी बार आप डिस्ट्रैक्ट हो सकते हो और उसके बाद आप पैसेज रीड कर सकते हैं। इसको थोड़ी सी सेफ स्ट्रैटेजी कहा जाता है, लेकिन ये स्ट्रैटेजी कोई मैंडेटरी स्ट्रैटेजी नहीं है। कोई भी स्ट्रैटेजी आप अभी ट्रायल एंड टेस्ट कर सकते हो, ठीक है। जो भी स्ट्रैटेजी आपके लिए वर्क कर रही है, आपके लिए अगर ये वाली स्ट्रैटेजी वर्क कर रही है, questions without options followed by passage, आप वो कर सकते हो। आप पैसेज पहले रीड करके क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे हो टाइमली, तो आप वो कर सकते हो। और अगर आप क्वेश्चन सारे रीड करके पैसेज सॉल्व कर पा रहे हो टाइमली और आप डिस्ट्रैक्ट नहीं हो रहे, तो आप ये स्ट्रैटेजी भी फॉलो कर सकते हो। जो भी स्ट्रैटेजी आपके लिए वर्क कर रही है वो इस दुनिया की सबसे बेस्ट स्ट्रैटेजी है, और जो स्ट्रैटेजी आपके लिए वर्क नहीं कर रही है वो इस दुनिया की सबसे वर्स्ट स्ट्रैटेजी है। अब कुछ बच्चे ये होते हैं कि उनको पैसेज एक बार में पढ़ के नहीं समझ आता, तो उनको ये रहता है कि सर हमें दो बार पढ़ना पड़ता है। अगर ऐसी सिचुएशन है कि आप पैसेज पूरा एक बार में पढ़ के नहीं समझ पाते, तो आप अब प्री रीडिंग एक्सरसाइज का बेनिफिट ले सकते हो। अब प्री रीडिंग एक्सरसाइज बेसिकली क्या है कि in order to get some basic gist of the passage, कि पैसेज क्या कहना चाह रहा है, हम पूरा पैसेज नहीं पढ़ेंगे। हम क्या करेंगे, हम पहले पैराग्राफ की, ठीक है, पहले पैराग्राफ के पहले दो सेंटेंसेस को और लास्ट सेंटेंस को रीड करेंगे, एंड सब्सीक्वेंट पैराग्राफ्स जो भी हैं उनके हम फर्स्ट एंड लास्ट सेंटेंसेस को रीड करेंगे। सिर्फ हम और डिटेल में नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि ये करने से हमें एक बेसिक आइडिया मिल जाएगा कि पैसेज किस चीज के बारे में। अब जब आपने पैसेज रीड कर लिया तो कुछ चांसेस हैं कि हो सकता है वो आपके कंफर्ट जोन का हो जाए, ठीक है, यानी कि जिस चीज को आप पसंद करते हो उसी सब्जेक्ट से वो उठ के आ जाए, बट एटलीस्ट 80% चांसेस इस चीज के होते हैं कि वो आपके आउट ऑफ कंफर्ट जोन का हो। तो उस चीज के अंदर हमें और ज्यादा डेडिकेशन चाहिए, हमें और ज्यादा कंसंट्रेशन चाहिए। उस सिचुएशन के अंदर आपको अपना EQ engage करना पड़ेगा। कैसे? मान लीजिए कि आप कोई ऐसा पैसेज पढ़ रहे हो जो आपका ब्रेन अंडरस्टैंड नहीं कर रहा है, या आप समझ नहीं पा रहे हो, तो आपको उसके अंदर अपने थोड़े से इमोशंस एंगेज करने पड़ेंगे, क्योंकि जब हम इमोशंस एंगेज करते हैं किसी चीज के अंदर तो हम उसको ज्यादा रिलेट कर पाते हैं। आपको थोड़ा सा मान लो उसके अंदर कोई गुड चीज हो रही है तो आप उसके लिए खुश हो जाओ, कोई बैड चीज हो रही है तो उसके लिए सैड हो जाओ। लेकिन मान लो कि यार इमोशन सब कुछ करने के बाद एंगेज नहीं हो पा रहे, तो जस्ट एक्नॉलेज द फैक्ट कि हाँ यार कुछ इंटरेस्टिंग नहीं है, लेकिन हाँ करना तो करना ही है। लेकिन हाँ इमोशंस एंगेज करने से कई बार आप उसको अच्छे से कर लेते हो। एक और चीज जो कई बार होती है कि बच्चे पूरा पैसेज पढ़ लेते हैं, उनका पढ़ के समझ नहीं आता कि हमने एक्चुअली पढ़ा क्या और टाइम भी वेस्ट हो जाता है। तो अगर ऐसी सिचुएशन आपको ये लगे कि यार पता नहीं मुझे समझ आ रहा है नहीं आ रहा, या मेरी कंसंट्रेशन लूज हो रही है, तो हर फ्यू सेंटेंसेस के बाद अपने आप से क्वेश्चन करो कि am I understanding this, am I, am I on this, am I with this passage, नहीं तो get back to it. Also आप क्या कर सकते हो, आप बहुत ही शॉर्ट समरी हर एक पैराग्राफ की बना सकते हो, बहुत शॉर्ट समरी, यानी कि फ्यू वर्ड्स में तीन चार पांच वर्ड्स के अंदर हर एक पैराग्राफ की बना सकते हो। ये समरी आपके ब्रेन को एक्टिवेट कर देगी, जिसकी वजह से जो चीज आपके दिमाग में नहीं जा रही थी वो आने लगेगी। नेक्स्ट, अगर आप क्वेश्चंस के बारे में बात करें तो क्वेश्चंस के अंदर सबसे बेस्ट स्ट्रेटेजी तो रहती है प्रोसेस ऑफ एलिमिनेशन की, लेकिन कई बार होता है कि बच्चे एलिमिनेट नहीं कर पाते और हमेशा रॉन्ग आंसर चूज कर लेते हैं। तो जब भी आप ऑप्शन जो भी चूज करो, मेक श्योर आप उसका हर एक वर्ड जस्टिफाई कर सको। अगर आप जो ऑप्शन चूज कर रहे हो उसका हर एक वर्ड जस्टिफाई नहीं कर पा रहे, तो इसका मतलब कि आप फ्लूक यानी कि तुक्का मारने की कोशिश कर रहे हो और ये बात सही नहीं है। इसके अलावा कुछ चीजें आपको ध्यान रखनी है कि एलिमिनेशन के अंदर हर एक वर्ड आपका जस्टिफिकेशन होना चाहिए, एज वेल एज कि जो भी आप ऑप्शंस एलिमिनेट कर रहे हो और लास्ट दो ऑप्शंस पे आके अगर आप फंस जाते हो तो आपको डिफ्रेंशिएट करना आना चाहिए कि भाई दोनों ऑप्शंस एक दूसरे से कैसे डिफरेंट है। एंड इन केस अगर स्पेसिफिक क्वेश्चन है तो आप और क्या कर सकते हो कि आप जब भी प्रूफ सेंटेंसेस रीड करो तो उनको बहुत थॉरली आप रीड करो प्रूफ सेंटेंसेस को, बिकॉज प्रूफ सेंटेंसेस पैसेज के अंदर जो दिए होते हैं जिसके बेसिस पे स्पेसिफिक क्वेश्चन आंसर होते हैं, वहां पे कई बार अगर हम ढंग से रीड नहीं करते तो हम गलत ऑप्शन को चूज कर लेते हैं। तो इन कुछ टेक्निक्स के साथ चलिए कुछ आरसीज प्रैक्टिस करना शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स ये सबसे पहला आरसी है, ठीक है। आप चाहो तो अपनी स्क्रीन को पॉज कर सकते हो और पढ़ सकते हो। उसके बाद ये इसका सेकंड पार्ट है, ठीक है, आप चाहो तो इसको भी पढ़ सकते हो। और उसके बाद मैं आपको इसके क्वेश्चंस दिखा देता हूँ। पहले दो क्वेश्चंस ये हैं इसके ऊपर, ठीक है, आप चाहो तो पॉज करके सॉल्व कर सकते हो। नेक्स्ट दो क्वेश्चंस ये हैं।
और उसके बाद फिफ्थ क्वेश्चन ये है इसके अंदर। टोटल पांच क्वेश्चन है। तो अब एक एक करके हम करना स्टार्ट करते हैं। मैं पहले आरसी पढ़ लेता हूं और फिर आपको पढ़ के बताता हूं। Economists have spent most of the 20th century ignoring psychology, positive and otherwise. But today there is a great deal of emphasis on how happiness can shape global economies or on a small scale business practice. This is driven in part by a trend in measuring positive emotions, mostly so they can be optimized. Neuroscientists, for example, claim to be able to locate specific emotions such as happiness or disappointment in particular areas of the brain. Wearable technologies such as Spire offer data-driven advice on how to reduce stress. We are no longer just dealing with happiness in a philosophical or romantic sense. It has become something that can be monitored and measured, including by our behavior, use of social media, body indicators such as pulse rate and facial expressions. There is nothing automatically sinister, sinister about this trend, but it is disquieting that the businesses and experts driving the quantification of happiness claim to have our best interest at heart, often concealing their own agendas in the process. यानी कि उनके खुद के agendas छुपे हुए होते हैं हमारी happiness के बारे में जब ये बात करते हैं तो। In the workplace, happy workers are viewed as a win-win. Work becomes more pleasant and employees more productive. But this is now being pursued through the use of performance evaluating wearable technologies such as Humanzee or Virgin Pulse, both of which monitor physical signs of stress and activity towards the goal of increasing productivity. Cities such as Dubai, very exam- important, which has pledged to become the happiest city in the world, dream up ever more elaborate and intrusive way to collect data on well-being, to the point where there is now talk of using CCTV cameras to monitor facial expressions in public places. New ways of detecting emotions are hitting the market at all time. One company, Beyond Verbal, aims to calculate mood conveyed in phone conversations, potentially without the knowledge of at least one of the participants, यानी कि intruding in someone's privacy. And Facebook demonstrated that it could influence our emotions through tweaking our news feeds, opening the door to ever more targeted manipulation in advertising and influence. As the science grows more sophisticated and technologies become more and more intimate with our thoughts and bodies, a clear trend is emerging where happiness indicators were once used to as a basis to reform society, challenging the obsession with money that GDP measurement entrenches, they are increasingly used as a basis to transform or discipline individual. Happiness becomes a personal object that each of us must now work on, like going to the gym. Since 70s, depression has come to be viewed as a cognitive or a neurological defect in the individual and never a consequence of the circumstance. All of this simply escalates the sensibility of responsibility each of us feels for our own feelings, and with it sense of failure where things go badly. A society that deliberately removes certain sources of misery, such as precarious and exploitative environment, may well be a happier one. तो एक बड़ी अच्छी बात बताई है इन्होंने।
But we won't get there by making this single often fleeting emotion overarching goal. यानी कि अगर सिर्फ और सिर्फ हम हैप्पीनेस को ही अब एक फ्लीटिंग यानी कि टेम्परेरी इमोशंस को ओवर आर्किंग गोल बना लेंगे तो हम वहां नहीं पहुंच पाएंगे। तो फ्रेंड्स सबसे पहला क्वेश्चन है, from the passage we can infer that the author would like economist to, क्या करना चाहेगा इकोनॉमिस्ट को? तो आप फ्रेंड्स समझना पूरा का पूरा पैसेज हैप्पीनेस और साइकोलॉजिकल बिहेवियर के ऊपर था। तो यानी कि उसने बोला था कि जो अभी तक हम इग्नोर करते आ रहे थे मेजरिंग के अंदर, वो उसको अब हम अपने को इंक्लूड करना पड़ेगा। और हैप्पीनेस है तो यानी कि साइकोलॉजिकल फाइंडिंग्स है, इनटू their research cautiously इसको इंक्लूड करना पड़ेगा, तो इकोनॉमिस्ट बेटर कंक्लूजन्स पे पहुंच सकते हैं। बाकी की सब चीजें हम इतने अच्छे तरीके से इन्फर नहीं कर सकते। जैसे फॉर एग्जांपल डी है, measure the effectiveness of Facebook and social media advertising. ये ओवरऑल पैसेज की इन्फरेंस नहीं बता रहे एक तरीके से, ठीक है। According to the author, wearable technologies and social medias are contributing most to, देखो फ्रेंड्स यहाँ पे बताया था इन्होंने वन कंपनी बियॉन्ड वर्बल और स्पायर और इन सब चीज के बारे में बताया था, और इसको पढ़ के इन्होंने बेसिकली क्या बताया था कि इंडिविजुअल को बेसिकली और ज्यादा ये डिसिप्लिन करने लग गए हैं। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, disciplining individuals to be happy, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपकी स्क्रीन के सामने, आप चाहो तो अपनी वीडियो पॉज करके इनको सॉल्व कर सकते हो। In the author's opinion the shift in thinking in the 1970s, तो 1970s के अंदर थिंक बेसिकली क्या हुई थी कि डिप्रेशन कॉग्निटिव उसको देखा जाता था उससे पहले, लेकिन उसके बाद चेंजेस हुए हैं, ठीक है। तो थर्ड का बेसिकली क्या आंसर होना चाहिए, ठीक है, put people in touch with their own feelings rather than depending on psychologists. No, this is not the idea. Was a welcome change for the earlier viewpoint that depression can be cured by changing circumstances. No, this is contrary to the idea mentioned in the passage. Correct answer would be C. Introduced greater stress into people's life as they were expected to be responsible for their own happiness. तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, ठीक है। नेक्स्ट है, the author's view would be undermined by which of the following research findings. ठीक है, कि ऑथर का जो व्यू है वो रिजेक्ट हो जाएगा या निगेट हो जाएगा कौन सी रिसर्च से, ठीक है। सो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। क्यों? Stakeholders globally are moving away from collective data on the wellbeing of individuals. जबकि पैसेज क्या कह रहे हैं कि बहुत सारी कंपनीज डेटा कलेक्ट कर रही है, चाहे उसने जब स्पायर का एग्जांपल दिया हो, फेसबुक का एग्जांपल दिया हो या किसी भी चीज का, दुबई का एग्जांपल दिया हो, तो उसने बोलता कंपनीज ये डेटा कलेक्ट कर रही है इंडिविजुअल्स का, ठीक है। सो अगर हम ये बोले कि कंपनियां दूर भाग रही हैं तो पैसेज की जो टोन है या जो पैसेज का सजेशन है वो तो बिल्कुल रिजेक्ट हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स इसके अंदर, लास्ट क्वेश्चन क्या है basically, according to the author Dubai, Dubai का एग्जाम्पल क्या इसने देने की कोशिश करी थी, दुबई का एग्जाम्पल इसने बोला था कि वो सबसे हैप्पीएस्ट बनना चाहती है, ठीक है। यहीं पे आपको बेसिकली दुबई के बारे में बताया था, Dubai such as Dubai which has pledged to become the happiest in the world, dream up ever more elaborative and intrusive way of collecting data on the wellbeing. तो इसका बेसिकली करेक्ट आंसर क्या होगा, It's dwell, it develops sophisticated technologies to monitor its inhabitants state of mind, ठीक है। कोलैबोरेट्स विद फेसबुक हम नहीं कह सकते, इज ऑन इट्स वे भी हम नहीं कह सकते कि बन जाएगी या नहीं बन जाएगी। इंसेंटिवाइजेस companies that provided worker welfare, इसके बारे में तो कोई पैसेज के अंदर बात ही नहीं हुई, तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है फ्रेंड्स फोर्थ आरसी आपकी स्क्रीन के सामने, ठीक है, आप इसको अब पढ़ना स्टार्ट करो, ठीक है, और बेसिकली आप इसको समझ सकते हो, कुछ कुछ जेनेटिक्स के ऊपर भी आप इसको समझ सकते हो, ठीक है। ये पैसेज थोड़ा सा, ये वाला पैसेज कॉम्प्लिकेटेड है, ठीक है, साइंस के ऊपर है, ये दो पार्ट्स हैं इसको, ठीक है, इसको आप पढ़ सकते हो। और उसके बाद इसके अंदर ये दो क्वेश्चंस हैं और ये दो क्वेश्चंस हैं, यानी कि टोटल चार क्वेश्चंस हैं, ये दो क्वेश्चंस हैं और ये दो क्वेश्चंस हैं, यानी कि लास्ट आरसी के अंदर अपने पास पाँच क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। सो आप पढ़ना इसको बेसिकली स्टार्ट करो, फिर सॉल्व करते हैं, ठीक है। When researchers at the Emory University in Atlanta trained a mice to fear the smell of almonds by pairing it with electric shocks, they found to their consternation, consternation that both the children and grandchildren of the mice were simultaneously afraid of the same smell. This is not supposed to happen. Generations of the school children have been taught that the inheritance of the acquired characteristics is impossible. जो tail cut mice वाला होता है. A mice should not be born without something its parents have learned during their lifetimes any more than mouse that loses its tail in an accident should give birth to a tailless mice. ऐसा नहीं हो सकता ना. Modern evolutionary biology dates back to the synthesis that emerged around 40s and 60s, which married Charles Darwin's mechanism of natural selection with Gregor Mendel's discovery of how genes are inherited. जब आपको T, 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 T का पढ़ाया गया था. The traditional and still dominant view is that the adaptation from the human brain to the peacock's tail are fully and satisfactorily, satisfactorily explained by natural selection and subsequent inheritance. Yet, new evidence from genomics, epigenetics and developmental biology indicates that evolution is more complex than we once assumed. In his book on human nature, the evolutionary biologist Edward O. Wilson claimed that human culture is held on a genetic leash. The metaphor needs revision. Imagine a dog walker struggling to retain control of a brawny mastiff. ठीक है, brawny mastiff एक तरीके का डॉग समझ लो आप. The pair's trajectory, the pathways of evolution reflect the outcome of the struggle. Now imagine the same dog walker struggling with multiple dogs on leashes of varied length, with each dog tugging in different direction. All these tugs represent the influence of developmental factors, including epigenetics, antibodies and hormones passed on by parents, as well as the ecological legacies and culture they bequeath. ठीक है. The received wisdom is that the parental experience can't affect the characteristics of their offsprings, except they do. The way that genes are expressed to produce an organism's phenotype, the actual characteristics it ends up with, is affected by chemicals that attach to them. Everything from diet to air pollution to parental behavior can influence the addition or removal of these chemical marks, which switches genes on or off.
Usually these called so-called epigenetics attachments are removed during the production of sperms and eggs, but it turns out that some escape the resetting process and are passed to the next generation along with the genes. This is known as epigenetics inheritance, and more and more studies are confirming that it really happens. Let's return to the almond fearing mice. कैसे? उसी की एग्जांपल पे आ जाते हैं। The inheritance of the epigenetic mark transmitted in the sperm is what led to the mice offsprings to acquire an inherited fear. कैसे हुआ ये इसने बताया। Epigenetics is only a part of the story. Though culture and society, humans and other elements inherit knowledge and skills acquired by their parents, all this complexity points to an evolutionary process in which genomes over hundreds and thousands of generations, epigenetics modification and inherited culture factors over several, perhaps tens or hundreds of generations, and parental effects over single generation time span collectively inform how organisms adapt. These extra genetic kind of inheritance give organism the flexibility to make rapid adjustment to environmental changes, dragging genetic changes in their wake, much like rowdy pack of dogs. तो फ्रेंड्स थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स था, लेकिन प्रॉब्लम की बात इसलिए नहीं है बिकॉज इसके ऊपर क्वेश्चंस बहुत ईजी हैं, ठीक है। सो अगर हम इसके क्वेश्चंस को पढ़ने के लिए क्वेश्चन देखें तो चार ही क्वेश्चंस है इसके अंदर और ज्यादा मुश्किल भी नहीं है। फॉर एग्जाम्पल जैसे the passage use the metaphor of a dog walker to argue the evolutionary adaptations in most, ठीक है। तो डॉग वॉकर का जब उसने एग्जाम्पल लेने की कोशिश करी तो वो किस चीज के बारे में बेसिकली बात कर रहा था, तो इसके अंदर अपने को वर्ड्स डायरेक्टली ही पैसेज से बेसिकली निकालने हैं, ठीक है। जो क्या होगा basically genetic, epigenetic, developmental factor and ecological legacies, ठीक है। पैसेज के अंदर बेसिकली ये बताए हुए हैं सारे के सारे वर्ड्स, एपिजेनेटिक्स के बारे में बात हुई है, लेगेसीज के बारे में बात हुई है और इन सब चीजों के बारे में बात हुई है। तो इसीलिए थोड़ा सा ही बस अपने को दिमाग लगाना था और अपने को ये पॉइंट मिल जाता, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है which of the following best describes the author's argument. Author का आर्ग्यूमेंट बेसिकली किस चीज से होता है, ठीक है। तो इसका अगर आप देखो, Wilson's theory of evolution is scientifically superior to either Darwin and Mendel's, ऐसा पैसेज के अंदर हम नहीं कह सकते। Darwin's theory of natural selection can not fully explain evolution, this is correct. कैसे? अगर आप पैसेज पढ़ो तो इसने यहाँ पे बताया डार्विन की एक थ्योरी थी, फिर ग्रेगर मेंडल की थी, लेकिन इससे सब चीजें प्रूव नहीं हो रही हैं। उन्होंने बोला था एक्वायर्ड ट्रेट्स नहीं जा सकते, जबकि इन्होंने माइस के एग्जाम्पल से बचाने की कोशिश की है कि एक्वायर्ड ट्रेट्स जा सकते हैं, यानी कि there is something more which is yet to be explain. तो यानी कि जो अभी तक डार्विन की थ्योरी है वो सब कुछ पूरा एक्सप्लेन नहीं करती है। So two happens to be the correct answer. Next, which of the following if found true would negate the main message of the passage. Main message of the passage क्या है कि एक्वायर्ड ट्रेट्स भी ट्रांसफर करे जा सकते हैं, ऑल दो ऐसा बोलते हैं कि एक्वायर्ड ट्रेट्स नहीं जाते, ठीक है। सो एक्वायर्ड ट्रेट्स नहीं जाते, लेकिन अगर हम देखें, ठीक है, सो।
अगर हम देखें तो अगर ऑप्शन ए है जैसे a study affirming the sole influence of natural selection and inheritance on evolution, अगर ये हो जाता है तो इसका मतलब क्या होगा कि सिर्फ नेचुरल सिलेक्शन होती है, एक्वायर्ड ट्रेट्स नहीं जाते। तो मेन पैसेज क्या है, जो इन्होंने माइस का एग्जांपल देने की कोशिश की थी वो पूरा रिजेक्ट हो जाता है, तो बेसिकली निगेट हो जाएगा पूरा कि एक्वायर्ड ट्रेट्स भी जा सकते हैं अगर सिर्फ और सिर्फ एवोल्यूशन और नेचुरल सिलेक्शन पे होता है। तो option A happens to be the correct answer. और लास्ट है the Emory University experiment with mice points to the inheritance, सबसे इजी क्वेश्चन था, that is acquired traits. Acquired traits या एक्वायर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स भी आप इसको समझ सकते हो कि जो भी इंसान या क्रिएचर अपनी लाइफ में एक्वायर करता है ट्रेट्स वो उसके ऑफस्प्रिंग्स को ट्रांसफर नहीं हो सकते। फॉर एग्जांपल किसी का अगर एक्सीडेंट के अंदर एम्प्यूटेट हो जाए हैंड तो क्या उसके बच्चा बिना हैंड का पैदा होगा? ऐसा नहीं है। क्यों? Because ये एक्वायर्ड ट्रेट है। नाइन टेंथ की बायोलॉजी में आपने पढ़ा होगा। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, आरसी आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, ठीक है। इसमें भी छह क्वेश्चंस है। ये फर्स्ट पार्ट है आरसी का, ठीक है, ये नेक्स्ट पार्ट है आरसी का, और इसके मैं आपको क्वेश्चंस दिखा देता हूं। दो क्वेश्चंस ये हैं, दो क्वेश्चंस ये हैं और दो क्वेश्चंस ये हैं। टोटल छह क्वेश्चंस है इसके अंदर। तो आप अपनी वीडियो पॉज करके सारे क्वेश्चंस कर सकते हो, ठीक है। अब आरसी पढ़ना हम बेसिकली स्टार्ट करते हैं और उसके बाद ये क्वेश्चंस को करते हैं, ठीक है। So the end of the age of the internal combustion engine is in sight. There are small signs everywhere. The shift to the hybrid vehicles is already underway among manufacturers. Volvo has announced it will make no purely petrol engine cars after 2019. Tesla has just started selling its first electric car aimed squarely at the middle classes. The Tesla 3 sells for $35,000 in the US. 4 lakh people have put down a small refundable deposit towards one. Several thousands have already taken delivery and the company hopes to sell half a million more next year. This is a remarkable figure for a machinery with a fairly short range and a very limited number of specialized charging stations. Some of it reflects the remarkable abilities of the Elon Musk, the company's founder, as a salesman, engineer, and a man able to get the most of his factory workers and the governments he deals with. Mr. Musk is selling dream that the world wants to believe in. This last may be the most important factor in the story. The private car is a device of immense practical help and economic significance, but at the same time, a theater of myths of unsustainable self-fulfillment. The one thing you will never see in a car advertisement is traffic, <laughs> even though that is the element which drivers spend their lives. Every single driver in a traffic jam is trying to escape from it, yet it is inevitable consequence of mass car ownership. The sleek and swift electric car is at one level merely the most contemporary fantasy of autonomy and power, but it might also disrupt our exterior landscape nearly as much as the fossil fuel engine cars did the last century. Electric cars would also cause, cause, course लिखा है, cause, cause pollute Course pollute far less than fossil fuel driven cars instead of oil reserves and rarest materials for batteries that would make undeserving despots and their dynasties fantastically rich. Next है, petrol stations would disappear. The air in cities would once more be breathable and their cities as quiet as those of Venice. This isn't an unmixed good. Cars that were silent as bicycles would still be dangerous as they now to anyone as they hit without audible warning. The dream goes further than that. The electric cars of the future will also be thoroughly equipped with sensors and reaction mechanisms that they will never hit anyone. Just as brake don't let you skid today, the steering vehicle of the tomorrow will swerve you away from danger before you have even noticed it. This is where the fantasy of the autonomy comes full circle. The logical outcomes of car which needs no driver is that they will become cars which needs no owners either. Instead, they will work as taxis do, summoned at will, but only for the journeys we actually need. This is the future towards which Uber is working. The ultimate development of the private car will be to reinvent public transport. Traffic jams will be abolished only when the private car becomes the public utility. What then will happen to our fantasies of independence? We all have to make, we all have to take electrically powered bicycles. ठीक है, so इसके अंदर फ्रेंड्स अब एक एक करके अपन क्वेश्चन करते हैं। Which of the following statement is best reflector of the author का आर्ग्यूमेंट? तो द मेन आर्ग्यूमेंट जो ऑथर ने दिया है वो बेसिकली ये बताना चाह रहे हैं कि जो प्राइवेट कार है वो इमेंस प्रैक्टिकल यूज की है, लेकिन उसके साथ बहुत सारे मिथ्स भी हैं जिसकी वजह से ट्रैफिक होता है, और फिर उसने ये सारी चीजें बताने की कोशिश करी है। Hybrid and electric vehicle signal the end of the age of internal combustion engine. This is not the entire purpose of the passage. ठीक है, ये सिर्फ और सिर्फ एक पार्ट है जो फर्स्ट पैराग्राफ में बोला गया था। Elon Musk is remarkably gifted salesman, ये सेकंड पार्ट में बोला गया था, not passage as a whole. The private car represents an unattainable myth of independence. This is the passage as a whole. Author का मेन आर्ग्यूमेंट है कि दिखाता तो है इंडिपेंडेंस, लेकिन ट्रैफिक और बाकी सब चीजों को होके है नहीं independence. The future Uber car will be environmental, environmentally friendlier than even the Tesla. ऐसा पैसेज के अंदर कोई कंपैरिजन हम नहीं इन्फर कर सकते, तो ये ऑप्शन तो नहीं होगा, तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपकी स्क्रीन पे, the author points out all of the following about electric cars except. तो हम कहते पहले फाइंड आउट कर लेते हैं क्या वो फाइंड आउट करता है, तो एक्सेप्ट वाला हमें पता लग जाएगा। Their reliance on rare materials for batteries will support despotic rule, this is true. ठीक है, फर्स्ट पेज पे उसने यहाँ पे बोला था, यहाँ पे बोलने की उसने कोशिश की थी। ठीक है, they will reduce air and noise pollution, this is true.
They will not decrease the number of traffic jams, ये भी ट्रू है, ठीक है, बिकॉज कार तो है ही ना रोड के ऊपर। तो फ्रेंड्स डी में क्या कह रहे हैं, they will ultimately undermine rather than further drive autonomy. तो ऐसा पैसेज से हम इन्फर नहीं कर सकते कि वो अंडरमाइन कर देंगे ऑटोनॉमी को और उसको फर्दर ड्राइव नहीं करेंगे। सो, इसको हम इन्फर नहीं कर सकते पैसेज से, तो इसलिए D happens to be the correct answer. Next question है फ्रेंड्स आपकी स्क्रीन के सामने, ठीक है। According to the author the main reasons of Tesla's remarkable sale, क्या है टेस्ला की रिमार्केबल सेल का option reason? In the long run the Tesla is more cost effective than fuel driven, fossil fuel driven cars. तो फ्रेंड्स अगर आपने पैसेज पढ़ा हो तो पढ़ के ये समझ आया है कि एलन मस्क सिर्फ और सिर्फ कार नहीं बेच रहा, वो एक तरीके का ड्रीम भी बेच रहा है जिसमें दुनिया रहना चाहती है। तो फ्यूल इकोनॉमी एक रीजन हो सकता है लेकिन मेजर रीजन नहीं हो सकता, तो इसलिए ये ऑप्शन हम चूज नहीं करेंगे। The US government has announced a tax subsidy for Tesla buyers. ये भी नहीं। The company is rapidly upscaling the number of specialized charging stations for customers' convenience. जबकि पैसेज में तो इसका उल्टा मेंशन था। People believe in the autonomy represented by the private cars. This is the correct answer because passage के अंदर उसने बोला है कि बेसिकली ये ही रीजन है जो टेस्ला की रिमार्केबल सेल्स का रीजन है कि प्राइवेट कार की जो ये autonomy, basically people believe that it provides a certain kind of autonomy. ठीक है, उसके बाद the author comes to the conclusion that, author किस कंक्लूजन पे आ जाता है? Car drivers will no longer own car but will have to use public transport. No, car will be controlled by technology that is more efficient than car drivers, ऐसा उसने बोला है लेकिन ये फाइनल कंक्लूजन नहीं है। ठीक है, car drivers dream of autonomy but the future may be public transport. This is the correct option, क्योंकि अगर हम यहां पढ़े तो उन्होंने यहां पे पूरा करने के लिए बोला है, बताया है कि fantasy of autonomy comes a full circle, the logical outcomes of car, कि उनको कोई ड्राइवर्स नहीं चाहिए, टैक्सी की तरह यूज होगा, और ये सारी चीजें उसने बताने की कोशिश की है कि कार ड्राइवर्स को ऑटोनॉमी तो चाहिए बट फ्यूचर पब्लिक ट्रांसपोर्ट ही है। सो इसलिए option C happens to be the correct answer. D भी पढ़ लेते हैं। Electrically powered bicycles are the only way to achieve autonomy in transportation. No, only way है कि नहीं, फ्यूचर में शायद चाहिए हो लेकिन ओनली वे है कि नहीं, ये हम पैसेज से एग्जैक्टली नहीं बता सकते। लास्ट के दो क्वेश्चंस है फ्रेंड्स इस पैसेज के। In paragraph fifth and sixth, the author provides the example of Uber to argue. Uber के एग्जांपल से वो क्या बताना चाहता था? In the future, electric cars will be equipped with mechanisms that prevent collision. लेकिन ये एग्जैक्टली फ्रेंड्स वो इस चीज से नहीं बताना चाह रहा था। वो बेसिकली क्या बताना चाह रहा था, अगर आप ध्यान से पढ़ो, वो बताना चाह रहा था कि प्राइवेट कार आपको नहीं चाहिए, उसको टैक्सी की तरह यूज कर सकते हो। They will work as taxi summoned at will and only the journeys we actually need और उबर इसके ऊपर बेसिकली काम कर रहा है, ठीक है। In the future traffic jams will not exist, ऐसा भी पैसेज के अंदर नहीं बोला। In the future the private car will be transformed into a form of public transport, which is correct, जो कि पैसेज में बोला है। In the future Uber rides will outstrip Tesla sales, ये भी ऐसा पैसेज के अंदर नहीं बताया गया है, ठीक है। तो अब एटीन्थ क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन जो इस पैसेज का है उसके ऊपर चलते हैं। In paragraph 6 the author mentions electrically powered bicycles to argue that, उससे बेसिकली फ्रेंड्स वो बोलना चाह रहा था कि अब ऑटोनॉमी मिलेगी आपको, क्योंकि अगर पूरा पैसेज उसके बारे में था, ठीक है, पूरा पैराग्राफ उसके बारे में था। So if Elon Musk were truly visionary he would invest funds in developing electrical bicycle. नहीं, वो ये दोबारा हर जगह एलन मस्क को थोड़ा ना हम लेके आ जाएँगे। Our fantasies of autonomy might be unexpectedly require us to consider electric bicycles. ये बिल्कुल करेक्ट है, ये पैसेज के अंदर लास्ट लाइन से हम इन्फर कर सकते हैं। In terms of environmental friendliness and safety, electric bicycles rather than electric cars are the future. वो ऑटोनॉमी के बारे में बात कर रहा था, ना कि एनवायरमेंटल फ्रेंडलीनेस और सेफ्टी के बारे में। Electric buses are the best form of public transport, ऐसा पैसेज के अंदर नहीं बताया। उसने बताया था इलेक्ट्रिकल बाइसिकल्स हमें क्यों लेनी पड़ेंगी, क्योंकि वो ही हमें ऑटोनॉमी प्रोवाइड।
नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपके ऊपर, ये थोड़ा सा इंटरनेट शॉपिंग के ऊपर है, ठीक है। आप चाहो इसको यहाँ पे पढ़ो पहले, उसके बाद यहाँ से पढ़ना, ठीक है। जब आपने यहाँ से पढ़ लिया तो इसके अंदर फिर 5 क्वेश्चंस हैं। पहले 2 क्वेश्चंस ये हैं, आप पॉज करके चाहो तो कर सकते हो। नेक्स्ट 2 क्वेश्चंस ये हैं और लास्ट क्वेश्चन ये है, ठीक है। तो अब मैं इसको पैसेज को पढ़ना स्टार्ट करता हूँ। Contemporary internet shopping conjures a perfect storm of choice anxiety. Research has consist- consistently held that people who are presented with few options make better, e-, easier decisions than those presented with many. Helping consumers figure out what to buy amid an endless sea of choice online has become a cottage industry unto itself. Many brands and retailers now wield marketing buzzwords such as curation, differentiation, and discovery as they attempt to sell an assortment of stuff targeted to their ideal customer. Companies find such shoppers through the data of goldmine of digital advertising, which can catalog people by gender, income level, personal interests, and more. Since Americans have lost the ability to sort out through the sheer volume of consumer choices available to them, a ghost has to be in the retail machines. Whether it's an algorithm, an influencer, or some snazzy ad tech to help product follow you through the internet. Indeed, choice fatigue is one of the reasons so many people gravitate towards the lifestyle influencers on Instagram. The relentlessly chic young moms and perpetually vacationing 20-somethings who present an aspirational worldview and then recommend the product and services that help to achieve it. For a relatively new class of consumer product startups, there's another method entirely. Instead of making sense of sea of existing stuff, these companies claim to disrupt stuff of America knows it. Americans know it. Casper mattress, ठीक है, Glossier makeup.
Away, Suitcase and many others have sprouted up to offer consumers freedom from choices. These companies have few aesthetically pleasing and supposedly high functional options, usually at mid price, price range prices. They are selling nice things, but maybe more importantly, they are selling a confidence in those things and an ability to opt out of the stuff rat race. $1,000 mattress and $300 suitcase might solve choice anxiety for a certain tier of consumer, but the companies that sell them along with those that attempt to massage the largest stuff economy into something navigable are still just working within consumers markets that's broken in systematic ways. The presence of so much stuff in America might be more valuable if it is if it were more evenly distributed. But stuff's creator tend to focus their energy on those who have already have plenty. As options have expanded for people with disposable income, the opportunity to buy even basic things such as fresh food and quality diapers has contracted for so much America's lower classes. For startups that promise accessible simplicity, their very structure still might eventually push them towards overwhelming variety. Very important. ठीक है. Most of these companies are based on hundreds of millions of venture capital. The investors, which tend to expect a steep growth rate that can't be achieved by selling one great mattress or one great sneaker. Casper has expanded into bedroom furniture and bed linens. Glossier, after years of marketing itself as no makeup, makeup that requires little skill to apply, recently launched a full line of glittering color cosmetics. There may be no way to opt out of stuff by buying into the right thing. ठीक है, तो ये सारी चीज आपको समझ आई होगी। अब ये पहला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, ठीक है, सो इसको सॉल्व करने के लिए ट्राई करो और उसके बाद फिर मैं करवाता हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आपने क्वेश्चन 1 पढ़ा हो, which of the following best sums up the overall purpose of the example of Casper and Glossier in the passage. तो कैस्पर एंड ग्लॉसियर का आपको बेसिकली बताया था कि कैस्पर मैट्रेस के लिए आया था, ग्लॉसियर मेकअप के लिए आया था। लेकिन फिर उसके बाद इन्होंने जब वेंचर कैपिटलिस्ट का बताया तो बताया कि कैस्पर एक्सपैंड करके बेडरूम फर्नीचर के अंदर आ गया और ग्लॉसियर ने full range of glittering colours भी निकाल दिए। तो इसका मतलब क्या हुआ, they might transform into what they were exceptions to, यानी कि वो आए थे सिर्फ लिमिटेड चॉइस लेके कि भाई जो चॉइस फटीग है अमेरिकन की उसको हम खत्म कर देंगे बिकॉज हम एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट ही ला रहे हैं जो एक निश सेगमेंट खरीदेगा। लेकिन उसके बाद वो उनके ऊपर इतना प्रेशर था वेंचर कैपिटलिस्ट का, तो उन्होंने भी वही सारी चीजें करनी शुरू कर दी जिसकी वो एक्सेप्शंस बन के आए थे। तो option C happens to be the correct answer. All of the following if true would weakens the author claim except, ठीक है, the annual sales of companies that hired lifestyle influencers on Instagram for marketing their products were 40% less than those that did not. ये तो पैसेज को बेसिकली पैसेज के अंदर मेंशन्ड ही था, ठीक है, इंस्टाग्राम के बारे में उसने पूरा बोला ही था, ठीक है। सो या उसको वीकन करे, ठीक है, वीकन भी कर सकता है ये, क्योंकि इंस्टाग्राम से लोग अपनी सेल बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। आपको ऑथर का आर्ग्यूमेंट वीकन करना है इफ ट्रू, एक्सेप्ट, एक्सेप्ट ऐसा कोई ऑप्शन जो वीकन ना करे, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। क्यों? The annual sales growth of the companies with fewer product options were higher than that of the companies which curated their products for the targeted customers. ऐसा क्यों है, ठीक है, ये आपको समझने की जरूरत है, बिकॉज फ्रेंड्स ये ऑप्शन ना बहुत ज्यादा वेग है और ये ना कुछ क्वेश्चंस को अनआंसर्ड छोड़ देता है। कुछ क्वेश्चंस को अनआंसर्ड ये कैसे छोड़ देता है, क्यों? ऑथर ने कोई ऐसा कंपैरिजन तो किया ही नहीं growth of the two companies के बीच में, ठीक है, कि जिसके ऑप्शंस कम है या जिसके ऑप्शंस ज्यादा है। ऑथर ने बेसिकली बस क्या कहा है कि जो कंपनी फ्यूअर कस्टमर्स को या फ्यूअर कंज्यूमर्स को टारगेट करती है, ठीक है, वो अपनी ग्रोथ के लिए, अपनी ग्रोथ बढ़ाने के लिए वो वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट्स को लेके आती है, जो उसने बेसिकली यहाँ पे समझाने के लिए कोशिश भी करा था कि वो जो बेसिकली लिमिटेड को टारगेट कर रही है, अगर उसको अपनी ग्रोथ बढ़ानी है तो वो और प्रोडक्ट लेके आएगा, लेकिन कोई ग्रोथ का कंपैरिजन उसने नहीं बताया, तो ये नीदर वीकन कर रहा है नॉट सपोर्ट कर रहा है, तो इसीलिए इसी को ही हम चूज करेंगे। Next, based on the passage, based on the passage, all of the following can be inferred about consumer behaviour except, क्या नहीं करा जा सकता? Having too many product choices can be overwhelming to the consumers, mentioned है पैसेज के अंदर, can be inferred. Too many options have made it difficult to for the consumers to trust products, ये भी इन्फर करा जा सकता है। डी पढ़ते हैं, consumers are susceptible to marketing images as they see on social media, पूरा इंस्टाग्राम का एग्जांपल दिया था इसके ऊपर। Consumers tend to prefer products by startups over those by established companies, ऐसा कुछ पैसेज के अंदर मेंशन नहीं है, इसके ऊपर अपने पास ऐसा कुछ डेटा नहीं है, सो इसीलिए this can not be inferred, that means option C happens to be the correct choice. A new food brand plans to launch a series of product in the American markets. Which of the following product plans is the most likely to be supported by the author of the passage? Author ने क्या बोला है कि कम से कम अगर चॉइसेस होंगी, ठीक है, तो ज्यादा बेटर रहेगा, लेसर चॉइस होनी चाहिए वरना चॉइस फटीग के चांसेस है। सो, अगर आप ए और सी में देखो, ठीक है, तो ए और सी के अंदर ये थोड़ा सा हायर स्केल पे चला गया है, सो, और वो फिर हर कोई नहीं अफोर्ड कर सकता, तो ए और सी में जो बेटर चॉइसेस है कि 10 प्रोडक्ट हो जो 5 एंड 10 डॉलर्स के बीच में हो, जिसमें लिमिटेड अमाउंट भी है सबका और लिमिटेड चॉइसेस भी है जिसको हर कोई परचेज कर सकता है, लोअर क्लास कस्टमर्स भी इसको टारगेट कर सकते हैं। लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स इस आरसी का, ठीक है, Which of the following hypothetical situation would add the least depth to the author's prediction for the fate of the startups offering few products? Friends, पहले तो अपने को ये समझने की जरूरत है कि डेप्थ का क्या मतलब होता है। डेप्थ का बेसिकली मतलब होता है, ठीक है, डेप्थ से बेसिकली क्या होता है कि या तो कोई वैल्यू या कोई एडिशनल इंफॉर्मेशन या कोई सपोर्ट ऐड कर रहा हो जो ऑथर का बेसिकली क्लेम या प्रोपोजिशन है, ठीक है। An exponential surge in the sales enables startups to meet their desired profit goals without expanding their product catalog, ठीक है, which is completely contradictory to the passage because इन्होंने क्या बोला था, यहाँ पे इन्होंने बोला था कि भाई अगर इनके पे वेंचर कैपिटलिस्ट का इतना बर्डन था कि startups that promise accessible to simplicity their very structure still might eventually push them towards overwhelming variety. वो खुद ही अगर उनकी सेल ही बहुत ज्यादा बढ़ रही होगी तो उनको वैरायटी लाने की जरूरत क्या थी, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा। सो, इसीलिए ऐसा नहीं हो रहा, इसीलिए ये पॉइंट ऑथर के प्रोपोजिशन पे डेप्थ ऐड नहीं कर रहा है। सो, इसलिए A option, A happens to be the correct choice. Startups with few product options are no exception to the American consumers market that is deeply divided across class line. This is adding somewhat depth. क्यों? क्योंकि बताया फ्यूअर प्रोडक्ट ऑप्शंस का भी बताया और क्लास लाइंस का भी बताया। Casper and Glossier venturing into new product ranges, their regular customers start losing trust in the companies of their products. ठीक है, ये भी कहीं ना कोई डेप्थ ऐड कर रहा है बोल के कि भाई अगर ये करेंगे तो इनके ये रिपरकशंस हो सकते हैं। With motive of promoting certain rival companies, the government decides to double the tax rates for these startups. Taxation के बारे में तो हमें इस पैसेज के अंदर ही कुछ ज्यादा बताया नहीं है, ठीक है, लेकिन फिर भी अगर गवर्नमेंट टैक्स रेट्स डबल कर देती है तो स्टार्टअप्स, हाइपोथेटिकल सिचुएशंस है ना, तो स्टार्टअप्स के ऊपर बर्डन हो जाएगा, स्टार्टअप्स के ऊपर बर्डन बढ़ जाएगा, ठीक है, तो वो सिलेक्ट कस्टमर्स को ही टारगेट करेंगे या फिर वेंचर कैपिटलिस्ट से पैसा उठाएँगे या कुछ और करेंगे, तो इससे भी कहीं ना कहीं डेप्थ ऐड हो रही है। वेंचर कैपिटलिस्ट से पैसा उठाएँगे तो उनको भी ज्यादा प्रोडक्ट्स बेचने पड़ेंगे बिकॉज वेंचर कैपिटलिस्ट तो कहता है कि अपने सेल्स बढ़ाओ, तो इसीलिए ऑप्शन ए से कोई ज्यादा डेप्थ ऐड।
सो फ्रेंड्स, ये सब कुछ था आज की वीडियो के अंदर, जिसके अंदर हमने कुछ आरसी की बेसिक थ्योरी जानी है और चार अच्छे अच्छे आरसीज हमने प्रैक्टिस करे हैं। आई होप आपको अब आरसीज कुछ समझ आ गए होंगे, आपको कुछ अप्रोचेस, टेक्निक्स, टिप्स, किस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। ऐसी वीडियोस हम फ्यूचर में और बनाते रहेंगे, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और बेल आइकन पे जरूर प्रेस कर देना ताकि सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। प्लीज़ हमारे साथ इंस्टाग्राम पे जरूर कनेक्ट हो जाना, बिकॉज इसमें हम डेली बेसिस पे बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट्स पोस्ट करते हैं। और अगर आपको हमारे किसी भी कोर्स में एनरोल करना है, चाहे Pendrive कोर्स हो, क्रैश कोर्स हो, लाइव बैच हो, एडवांस वर्कशॉप्स हो, वो आपको हमारी वेबसाइट पे डिटेल्स मिल जाएंगी। इसके रिलेटेड आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप हमें whatsapp या ईमेल भी कर सकते हो। So thanks a lot, all the best, God bless you.